शामली की थाना भवन छेत्र के कस्बा जलालाबाद के उप स्वास्थे केंद्र पर मुख्य मंत्री जन आरोग्य मेले का आयोजन किया गया था जिसका शुभारंभ करने उत्तर परदेश के कैबिनेट गन्ना मंत्री सुरेश राना पहुचे थे जिन्होंने सरकार की नीतियों का गुनगान करते हुए कस्बे को जल्धी एक अच्छा स्पत्ताल देने का वादा किया उन्होंने इस दोरान मेले का शुभारंभ फीता काट कर किया और स्वास्थे विभाग के करमचारियों से मेले में लोगों को बहतर सुविधा मुहिया कराने का निर्देश दिया वही स्वास्थे विभाग की CMO डॉक्टर संजे भटनागर ने जन आरोग्य मेले में 475 मरीजों के फ्रीजाच व्य उपचार की बात कही और बताया की मेले में आयुश्मान गोल्डन कार्ड भी बनाए गए है विष्वास वर्सों से जिसका इंतजार था विधिवत कि सर प्रात्मिक के अंदर का उध्गाटन हुआ है यहां में भारत के काड़क भी बन रहे हैं तमाम प्रकार का टीकाकरन हो रह से अंन्य तंमाम हो कि स्वास सिवार यहां है और टीवी मुक्त भारत सब्सक्राइस ने पर सुक्राइब कराएं और हमारा प्रियास है चुकी यह नगर पंचया थे तो आने बाले समय में स्वास की सारी सुधाय यह उपलव्द कराएं और एक अच्छा स्पताल यहां रनिंग हो और यहां के लोगों को स्वास का पूरा लामेंज आज ये मुख्यमंत्री जन आरों के मेले चल रहे हैं हर रवीवार को दो फरवरी से शुरू हुए हैं उसी के क्रम में आज भी यहां पर एक मेला था जिसका उद्गाटन माननी है कैबिनेट मंत्री सिरिशुरेश राणा जी के द्वारा कराए गया है तो इस आज यहां पर 26 गोल्डन कार्ड बनाने के रिजिस्ट्रेशन हुए है और तीन कार्ड जो पुराने थे वो तैयार हो गए है यह रिजिस्ट्रेट का वेरिफिकेशन होके यह भी बाठ दिये जाएंगे